दोस्तों, एक बड़ी खबर अभी अभी निकल के आई है। 18 लाख अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर। बिहार सिविल कोर्ट के क्लर्क और प्यून का दोस्तों एग्जाम कब होगा, यहाँ पे डायरेक्ट आपको नोटिस हम दिखाने वाले हैं। अभी दोस्तों यहाँ पे 18 लाख दोस्तों टोटल आवेदन आए थे और यहाँ पे नोटिस में क्या निकल गया देखिए, नोटिस पे क्लिक करके हम पढ़ लेते हैं कि नोटिस में क्या लिखा है। एडमिट कार्ड कब आएगा, किस महीने आएगा, कितने सीट बढ़ेंगे, बढ़ेंगे कि नहीं बढ़ेंगे, दोस्तों सारी बातें चलिए जान लेते हैं। दोस्तों आज से डेढ़ साल पहले क्लर्क और प्यून को लेकर के दोस्तों हमने आवेदन किया था। आपको याद होगा कि बिहार सिविल कोर्ट में क्लर्क और प्यून का हमने आवेदन किया था, कोर्ट रीडर स्टेनोग्राफर का, उसका तो एग्जाम हो गया। अब इसका एग्जाम दोस्तों पेंडिंग में है, कब होगा? यहाँ पे बहुत सारे लोग ना फॉर्म भर के क्या किए थे कि पेमेंट ही नहीं किए थे और बहुत सारी गलतियाँ किए थे, जिसके वजह से लगभग दो लाख अट्ठाईस हज़ार आवेदन रद्द हो चुके हैं। तो कंपटीशन तो ऐसे ही कम हो गया। बहुत सारे लोगों ने अच्छे से मन से फॉर्म अप्लाई नहीं किया था, जिसके वजह से उनका फॉर्म रिजेक्ट हो गया। और ऊपर से दोस्तों अगर कुछ पोस्ट बढ़ा दी जाती है
तो ये तो अभ्यर्थियों के लिए सोने पे सुहागा हो जाएगा, क्योंकि कोर्ट रीडर में कुछ पोस्टें बढ़ाई गई है, इसीलिए चांस बन रहा है कि प्यून और क्लर्क के आने वाले एग्जाम से पहले आपके पोस्ट को इंक्रीज कर दिया जाए। इसीलिए सचेत हो जाइए, तैयारी में लग जाइए।
कितने लोगों ने सही सही फॉर्म अप्लाई किया है ये पता करना जरूरी हो जाता है एडमिट कार्ड भेजने से पहले। यानी कि दोस्तों वो काम पे लग चुके हैं कि इनको एडमिट कार्ड भेजना है कि इनको नहीं भेजना है। चुनाव को चुनाव ख़त्म होते ही, ये तो पहले से ही तय हो जाएगा कि कहाँ कहाँ सेंटर रखना है, लेकिन चुनाव ख़त्म होते ही तुरंत आपके एग्ज़ाम करा लिए जाएंगे। इसलिए आप बिल्कुल ही सचेत होकर के अपने तैयारी में लग जाइए। ये बार बार नोटिस नहीं डालते हैं, ये नोटिस संकेत है कि आपके पोस्ट बढ़ाए जा सकते हैं, क्योंकि कोर्ट रीडर में पोस्ट बढ़े हैं। तो बिहार सिविल कोर्ट में दोस्तों कितने लोगों ने सही सही फॉर्म नहीं भरा है, इसका यहाँ पे दोस्तों ये नोटिस जारी कर दिया गया है और बहुत ही जल्द आपके एग्जाम डेट को लेकर के नोटिस आने वाला है। साइट पर देखिए ऑफिशियल साइट है, मैं आपको बैक करके दिखा दे रहा हूँ। और यहाँ पे साफ तौर पे लिखा गया है कि क्लर्क और सॉरी प्यून का जो यहाँ पे आवेदन लिया गया था उसमें बहुत सारी त्रुटियां थी, जिसके वजह से रिजेक्ट कर दिया। मतलब कि ये कहने का मतलब ये है ना कि नोटिस लगातार बैक टू बैक यहाँ पे आने शुरू हो गए और ये इस बात का संकेत है कि इस, इस एग्ज़ाम को लेकर के वो एक्शन में आ चुके हैं, बहुत ही जल्द वो एग्ज़ाम लेंगे, सीट बढ़ भी सकता है। इसलिए आप अब सचेत हो जाइए। इतना दिन नोटिस नहीं आ रहा था तो अलग बात थी, लेकिन अब नोटिस आने लगा, यानी कि जांच वगैरह छटनी का काम शुरू हो चुका है। तो आप बिल्कुल से एक्शन में आ जाइए, क्योंकि जब आयोग यहाँ पे एक्शन में आ चुका है तो आपका फर्ज बनता है कि आयोग के बाद आप एक्शन में आ जाए, क्योंकि यहाँ पे नोटिस डालने का मतलब ही है कि इसके आ, इसमें जो कर्मचारी हैं वो अपने काम पे लग चुके हैं, एग्जाम को लेने को लेकर के काम पे लग चुके हैं। तो आप भी अपने तैयारी में लग जाइए। कोई भी अपडेट आएगी बताने का प्रयास करेंगे। लगातार हम ऑफिशियल साइट पर नज़र बना के रखे हैं। तो अभी बस इतना ही, मिलते हैं आप लोगों के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।